हेलो दोस्तों, नमस्कार, मेरा नाम है आकाश और स्वागत है आप सभी का हमारे YouTube channel computer exam में। दोस्तों आज है 7 मार्च 2021 और आज जो ट्रिपल सी का एग्जाम हुआ है फ्रेंड्स, उसके ऊपर हम बात करने वाले हैं। उसके सभी इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस हम आपको बताने वाले हैं जो कि हमारे पास कुछ स्टूडेंट्स ने भेज दिया है, जैसे कि राकेश कुमार, विशाल कुमार, राहुल पांडे और शिवानी ने। तो इन सभी स्टूडेंट्स ने हमारे पास क्वेश्चंस भेजे हैं। तो आने वाले दिनों में अगर आपका भी एग्जाम होने वाला है ट्रिपल सी का, तो आप भी हमें इस व्हाट्सअप नंबर पे अपने क्वेश्चंस जरूर भेजिएगा, ताकि हम और भी स्टूडेंट की मदद कर पाएं, उनको भी क्वेश्चंस बता पाएं और आपका भी नाम हम जरूर लेंगे कि आपके द्वारा ये क्वेश्चंस भेजे गए हैं। तो चलिए फ्रेंड्स, इसी के साथ वीडियो को स्टार्ट करेंगे। उससे पहले अगर आप हमारे चैनल पर नए मेहमान हैं तो चैनल को सबसे पहले आप सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को भी प्रेस कर लीजिए, ताकि हमारे आने वाले नेक्स्ट वीडियोज की नोटिफिकेशन आप तक बिल्कुल टाइम पे पहुंचती रहे। चलिए फ्रेंड्स, क्वेश्चन नंबर फर्स्ट से शुरू करते हैं। यहाँ पे क्वेश्चन नंबर फर्स्ट है हमारा फ्रेंड्स, लिब्रे ऑफिस राइटर में रिपीट करने की शॉर्टकट कुंजी क्या है? लिब्रे ऑफिस राइटर में रिपीट करने की शॉर्टकट कुंजी क्या होती है दोस्तों? अगर आप में से किसी भी स्टूडेंट को किसी भी स्टूडेंट को इसका आंसर पता हो तो सबसे पहले आप कमेंट में आंसर बताते रहिए। हर एक क्वेश्चन का आपको आंसर करना है जो भी आपको पता है। तो इसमें से इसका राइट आंसर क्या होता है दोस्तों? Control plus shift plus Y होता है। लिब्रे ऑफिस राइटर में रिपीट की रिपीट करने की शॉर्टकट की होती है control plus shift plus Y. काफी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन पूछे गए थे फ्रेंड्स, आपको अच्छे से समझ के जाना है एग्जाम देने। और फ्रेंड्स आपको भी व्हाट्सएप पे मैसेज जरूर करना है, अपने क्वेश्चन जरूर भेजना है जो हमने नंबर दिया हुआ है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देख लीजिए। यहाँ पे क्वेश्चन नंबर टू है दोस्तों, कौन लिब्रे ऑफिस का प्रोग्राम नहीं है? अब बताइए दोस्तों, इन चारों ऑप्शन को देख के आप बहुत ही आसानी से कुछ ही सेकेंड में इसका आंसर दे सकते हैं अगर आप थोड़ा भी जानते हैं लिब्रे ऑफिस और एमएस ऑफिस के बारे में। तो, तो लिब्रे ऑफिस का प्रोग्राम कौन सा नहीं है, इनमें से कौन सा लिब्रे ऑफिस का प्रोग्राम नहीं है? राइटर, एक्सेल, कैल्क, ड्रॉ। तो राइटर और कैल्क और ड्रॉ तो होता है, लेकिन क्या एक्सेल जो होता है वो नहीं होता है, ये आपको याद रखना है। माइक्रोसॉफ्ट ऑफिस का यानी कि एमएस ऑफिस में एक्सेल होता है और लिब्रे ऑफिस में एक्सेल की जगह पे कैल्क होता है, तो ये भी आपको याद रखना है। मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, आपको कंफ्यूज करने के लिए ऐसे क्वेश्चंस आ जाते हैं और आप कंफ्यूज हो जाते हैं। चलिए आगे बढ़ते हैं फ्रेंड्स। उससे पहले फ्रेंड्स एक काम तो आप जरूर कर दीजिएगा, वीडियो को एक लाइक जरूर कर दीजिएगा, आपको एक लाइक बटन जरूर दबा देना है और अपने फ्रेंड्स में इस वीडियो को जल्दी से शेयर कर देना है। अगर आप हमारे चैनल पर नए मेहमान हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लेना है आपको, ताकि सभी वीडियोस की नोटिफिकेशन आप तक बिल्कुल टाइम पे पहुंचती रहे। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। यहाँ पे क्वेश्चन नंबर थर्ड है फ्रेंड्स, गूगल क्रोम एक वेब ब्राउजर है। गूगल क्रोम एक वेब ब्राउजर है, तो यहाँ पे फॉल्स और ट्रू में आपको क्या करना है फ्रेंड्स, आपको तो पता ही होगा इसका आंसर बिल्कुल ट्रू हो जाएगा। गूगल क्रोम जो है फ्रेंड्स वो एक वेब ब्राउजर है, लेकिन गूगल अगर पूछ दिया गूगल एक वेब ब्राउजर है तो फॉल्स हो जाएगा, लेकिन अगर अगर पूछा ये कि गूगल एक सर्च इंजन है तो ट्रू हो जाएगा। ये आपको याद रखना है गूगल से रिलेटेड क्वेश्चन। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं।
क्वेश्चन नंबर फोर है फ्रेंड्स, हाइपरलिंक का बाय डिफॉल्ट कलर कौन सा होता है। अब बता दें फ्रेंड्स कि हाइपरलिंक आप बहुत ही आसानी से समझ सकते हैं, हम आपको बता दे रहे हैं। जैसे कि आप वेबसाइट पे कुछ भी गूगल पे सर्च करते हैं, आपके सामने बहुत सारे पेजेस खुल के आते हैं, तो वहां पे कोई भी लिंक दिया रहता है फ्रेंड्स तो वो नीला होता है। ये आपको याद तो होना ही चाहिए, आप सभी जानते हैं कुछ भी सर्च करते हैं तो नीला कलर का एक लिंक आ जाता है, तो उसे ही कहते हैं हाइपरलिंक। तो ये नीला हो जाएगा, ये आपको याद रखना है। एक और बात बताना चाहेंगे फ्रेंड्स, इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में हमने दो PDF का लिंक दिया हुआ है। पहले वाले PDF में 2500 मोस्ट इंपोर्टेंट ट्रिपल सी के प्रीवियस एग्जाम के क्वेश्चंस और दूसरे वाले PDF में 1000 मोस्ट इंपोर्टेंट ट्रिपल सी के प्रीवियस एग्जाम के क्वेश्चंस, जिनको कि अगर आप ले लेते हैं तो आप ट्रिपल सी में बहुत ही आसानी से टॉप कर जाएंगे, बहुत ही आसानी से पास कर सकते हैं। तो उसको भी आप ले लीजिएगा, सबसे पहले वीडियो को देख लीजिए क्योंकि काफी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है और ये सारे के सारे क्वेश्चन हमने आपको बहुत बार पढ़ा चुका है, ये भी आप याद रखिए। अगर आप अच्छे से तैयारी करना चाहते हैं तो वीडियो के डिस्क्रिप्शन में हमने बहुत सारे प्लेलिस्ट का लिंक दिया हुआ है, मोस्ट इंपोर्टेंट प्लेलिस्ट का, उनको आप देख डालिए, आप ट्रिपल सी में बहुत आसानी से पास हो जाएंगे, इस बात की गारंटी हम लेते हैं। आपको गारंटी के साथ हम पास करा देंगे, आपको बस क्या करना है, हमारे सभी वीडियोज को देखते रहना है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। अगला क्वेश्चन है दोस्तों, वेबसाइट का प्रथम पेज माना जाता है। वेबसाइट का जो प्रथम पेज होता है दोस्तों वो होम पेज होता है, होम पेज होता है। अब देख लीजिए नेक्स्ट क्वेश्चन। अगला क्वेश्चन है दोस्तों, डब्ल्यू ए I S का full form क्या है? डब्ल्यू ए I S वैस का full form क्या है फ्रेंड्स? तो wide area information services, wide area information services. अगर आपको आंसर पता रह रहा है पहले से तो आपको कमेंट में जरूर बताना है, वीडियो को लाइक जरूर करना है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देख लीजिए। तो फ्रेंड्स क्वेश्चन नंबर सेवन है जो कि इस तरह का साइन है, इसके बीच में बी लिखा गया है। टैग का इस्तेमाल कहां होता है, किस तरह के प्रोग्राम में इसका यूज होता है? तो एचटीएमएल में होता है। अब बता दें फ्रेंड्स, एचटीएमएल का full form भी आपके एग्जाम में बार बार पूछता है, तो hyper text markup language, hyper text markup language ये आपको याद रखना है, मोस्ट इंपोर्टेंट क्वेश्चन है। और ये सारे के सारे क्वेश्चन फ्रेंड्स रिपीटेड क्वेश्चंस हैं जो कि हमने बहुत बार आपको पढ़ाया है, और ये सारे के सारे क्वेश्चन और इसके जैसे जितने भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन हैं सब आपको PDF में मिल जाएंगे। तो उसको अगर आप ले लेते हैं तो आपका कभी भी एग्जाम होने वाला है तो आप बिंदास होकर बहुत ही आसानी से पास हो जाएंगे। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। अगला क्वेश्चन है दोस्तों, रुपे कार्ड सर्वप्रथम किस बैंक ने जारी किया? रुपे कार्ड सबसे पहले किस बैंक ने जारी किया था फ्रेंड्स? तो एसबीआई ने किया था, एसबीआई। अब इसका full form भी पूछ देता है फ्रेंड्स कभी-कभी, तो स्टेट बैंक ऑफ इंडिया इसका full form होता है, और आरबीआई का full form होता है रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। उससे पहले चैनल को सबसे पहले आप सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को जरूर प्रेस कर लीजिए ताकि हमारे आने वाले नेक्स्ट वीडियोज की नोटिफिकेशन आप तक बिल्कुल टाइम पे पहुंचती रहे। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देख लीजिए। अगला क्वेश्चन है दोस्तों, अतुल्य ऐप कब शुरू हुआ? अतुल्य ऐप जो है फ्रेंड्स वो कब शुरू हुआ? तो 2002, ये आपको याद रखना है, 2002 में शुरू हुआ। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देख लीजिए।
अगला क्वेश्चन है दोस्तों, यूपीआई का उपयोग एक दिन में कितने घंटे कर सकते हैं? यूपीआई का full form होता है friends unified payments interface, unified payment interface, ये आपको याद रखना है, ये बार बार क्वेश्चन आता है। तो इसका उपयोग फ्रेंड्स हम एक दिन में कितने घंटे कर सकते हैं? तो 24 घंटे कर सकते हैं। जैसे कि आप ऑनलाइन जब पैसा भेजते हैं फ्रेंड्स, जैसे कि फोन पे से, गूगल पे से, तो उसमें भी यूपीआई की जरूरत पड़ती है, तो आप कभी भी पैसे भेज सकते हैं या फिर रिसीव या फिर रिसीव कर सकते हैं। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देख लीजिए। अगला क्वेश्चन है दोस्तों, क्यूआर कोड किसने बनाया? अब बताइए फ्रेंड्स, क्यूआर कोड किसने बनाया? फेसबुक, डेंसो वेब, गूगल और याहू। तो डेंसो वेब इसका राइट आंसर होगा। अब बता दें फ्रेंड्स क्यूआर कोड क्या होता है। जैसे कि क्यूआर कोड एक टाइप का कोड हो जाता है जिसको कि स्कैन किया जाता है और उसको स्कैन करने के बाद उसके अंदर सब कुछ उसका जो डाटा होता है मैच हो जाता है। तो ये फ्रेंड्स क्यूआर कोड होता है, तो आपको ये याद रखना है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देख लीजिए। अगला क्वेश्चन है दोस्तों, ब्राउजर में नई टैब ओपन करने की शॉर्टकट की क्या है? अब बताइए फ्रेंड्स, आपको अगर पता है तो जल्दी से कमेंट में आंसर करिए। ब्राउजर में नई टैब ओपन करने की शॉर्टकट की क्या है फ्रेंड्स? तो कंट्रोल प्लस टी आप प्रेस करेंगे तो ब्राउजर में न्यू न्यू टैब ओपन हो जाएगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देख लीजिए। अगला क्वेश्चन है दोस्तों, जब हमें किसी मेल का उत्तर देना होता है तब हम यहाँ पे डैश दे दिया है करते हैं। क्या करते हैं दोस्तों? फॉरवर्ड, रिप्लाई, सेंड और कंपोज। तो यहाँ पे रिप्लाई इसका राइट आंसर हो जाएगा, ये आपको याद रखना है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देख लीजिए। अगला क्वेश्चन है दोस्तों, क्वेश्चन नंबर 14, लिब्रे ऑफिस कैल्क में फुल स्क्रीन की शॉर्टकट की क्या होती है? तो control shift plus J, control shift plus J होती है, ये आपको याद रखना है। काफी मोस्ट इंपोर्टेंट क्वेश्चन है फ्रेंड्स और बार बार एग्जाम में पूछा जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लीजिए। अगला क्वेश्चन है दोस्तों, full form से रिलेटेड, वीआर का full form क्या होता है? तो वीआर का full form होता है friends virtual reality, virtual reality, ये आपको याद रखना है, मोस्ट इंपोर्टेंट क्वेश्चन है। चैनल पे नए हैं हमारे तो आप जल्दी से चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन को भी प्रेस कर लीजिएगा ताकि हमारे आने वाले नेक्स्ट वीडियोज की नोटिफिकेशन आप तक बिल्कुल टाइम पे पहुंचती रहे। अगला क्वेश्चन देख लीजिए। अगला क्वेश्चन है दोस्तों, सीआरएम का full form होता है। सीआरएम का full form क्या होता है दोस्तों? काफी थोड़ा सा हट के क्वेश्चन आज के एग्जाम में ये आया था। तो सीआरएम का full form होता है friends customer relationship management, customer relationship management. अब देख लीजिए नेक्स्ट क्वेश्चन। यहाँ पे फ्रेंड्स कैल्क का फार्मूला है equal to count three comma four comma six comma seven का मान होगा। और फ्रेंड्स काउंट का मतलब होता है गिनना, यहाँ पे जितने भी लिखे रहते हैं उनको गिन देता है। तो यहाँ पे फ्रेंड्स गिनिए आप, जैसे कि तीन लिखा है, चार लिखा है, छह लिखा है, सात लिखा है, तो इसको एक दो तीन चार, चार अंक लिखे हुए हैं, तो काउंट का मतलब गिन के ये बता देगा चार, ये आपको याद रखना है। यहाँ पे कुछ भी रहता है तो गिन के बता देता है, बस नंबर्स को ही गिनता है। अगर यहाँ पे थ्री फोर सिक्स सेवन अगर ए बी सी डी का कोई भी दे दिया होता फ्रेंड्स तो उसको नहीं गिनता, केवल नंबर्स को गिनता, ये आपको याद रखना है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देख लीजिए।
अगला क्वेश्चन है दोस्तों, फायरवॉल क्या है? फायरवॉल क्या है दोस्तों? जैसे कि आप सभी जानते हैं कि फायरवॉल का मतलब समझ सकते हैं आप कि एक आग की दीवार इसको कहा जा सकता है फायरवॉल। तो फ्रेंड्स कंप्यूटर के भाषा में फायरवॉल सिक्योरिटी के लिए यूज होता है, फायरवॉल का यूज सिक्योरिटी के लिए होता है, किसी भी गलत डाटा को कंप्यूटर में आने नहीं देता है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देख लीजिए। अगला क्वेश्चन है दोस्तों, 2000 रुपए का नोट का रंग कैसा होता है? चलिए फ्रेंड्स बताइए, ये क्वेश्चन बार बार एग्जाम में आता है और बहुत सारे स्टूडेंट कंफ्यूज हो जाते हैं। नोट से रिलेटेड क्वेश्चंस हर बार एग्जाम में एक दो तीन हमेशा मिलते हैं, एक से ज्यादा तो अक्सर मिल जाते हैं लेकिन एक तो जरूर आता है। तो 2000 रुपए का नोट का रंग कैसा होता है? तो मैग्नेटा होता है, मैग्नेटा, ये आपको याद रखना है। अब देख लीजिए नेक्स्ट क्वेश्चन जो कि काफी इंपॉर्टेंट है नोट से रिलेटेड। यहां पे क्वेश्चन नंबर 20 है फ्रेंड्स, 500 रुपए के नोट का साइज कितना होता है? साइज से रिलेटेड हर बार क्वेश्चन पूछा जाता है फ्रेंड्स नोटों के साइज का। तो 500 रुपए के नोट का साइज कितना होता है दोस्तों? तो 500 रुपए के नोट का साइज होता है 66 mm into one fifty mm, sixty six mm into one fifty M M। अब यहाँ पे फ्रेंड्स बता दिए हैं, यहाँ पे आपको समझाने के लिए, ये 200 रुपए का नोट जो होता है यहाँ पे 66 mm इंटू वन फोर्टी सिक्स और 2000 रुपए का नोट जो होता है 66 mm इंटू वन सिक्सटी सिक्स mm। तो ये तीनों मोस्ट इंपोर्टेंट है, यहाँ पे आपके तीन तीन क्वेश्चंस तैयार हो रहे हैं, तो इनको आपको अच्छे से समझ के एग्जाम देने जाना है। आने वाले दिनों में अगर आपका भी एग्जाम होने वाला है तो हमें इस व्हाट्सएप नंबर पे आप भी क्वेश्चन जरूर भेजिएगा ताकि हम और भी स्टूडेंट को क्वेश्चंस बता पाएं और उनकी भी कुछ हेल्प कर पाएं। अगर आप हमारे चैनल पर नए मेहमान हैं दोस्तों तो चैनल को सबसे पहले आप सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को भी जरूर प्रेस कर लीजिए ताकि हमारे नेक्स्ट वीडियोस की नोटिफिकेशन आप तक बिल्कुल टाइम पे पहुंचती रहे। और फ्रेंड्स इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में हमने मोस्ट इंपोर्टेंट PDF का लिंक दिया हुआ है, उन सभी PDF को आप ले सकते हैं। आप अगर चाहें तो वो सारे बुक के स्कैन्ड कॉपी है, एक पूरे बुक को हमने स्कैन करा के PDF में कन्वर्ट करके रख दिया है। अगर आप मार्केट में लेने जाते हैं तो आपका कई सौ रुपया खर्च होता है, लेकिन यहां पे आपको बहुत ही सस्ते दाम में मिल जाएगा। तो डिस्क्रिप्शन में लिंक है उसका, सभी PDF का लिंक करके हमने लिंक दिया है, उस पर आप क्लिक करके एक बार चेकआउट जरूर कीजिएगा। तो मिलते हैं दोस्तों अगले वीडियो में। Thank you friends.